हेलो दूस्तो मेरा नाम है वेदा त्यदव और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है टेकबूस्टर अक्सर क्या होता है कि हमें हमारे परसनल चैट्स मतलब अगर कोई काम का हो या तो कोई भी हाथ लगाता है अपने mobile को और देख सकता है तो उसे हम hide कर सकते हैं तो अभी इसी के बारे में ही देखेंगे तो आईए शुरू करते हैं तो दोस्तो शुरू करने से पहले आपको एक डाउनलोड करना पड़ता है उसका नाम है WhatsApp Chat Locker यह देखो इधर मार्क किया है तो पहले हम उसको प्ले स्टोर पर दिखाता हूँ सर्च मारते है वाट्स चैट लॉकर है देखो आया तो इन में से हमको यह थर्ड वाला यह जो यह ना उस पर क्लिक करो और मैंने अल्रेड आउनलोड किया है और आपको अगर नहीं मिल रहा है तो मैंने लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कीजिए फिर इसके बाद हम इसे ओपन करेंगे तो दोस्तों ओपन होने के बाद यह ऐसा इंटरफेस आएगा तो हमें इसकी एंटर पासवर्ड जिदर लिखा है उदर पासवर्ड डालने का सोचों में डाल रहा हूं फाइव तो एंटर कन्फर्म पासवर्ड फिर से कन्फर्म करने के लिए वापस से डालना होगा और एंटर पासवर्ड हिंट अब कौन सा भी डाल सकते हो मैं डागलता हूं टेक बूस्टर तो अभी यह डालने के बाद हम OK पर क्लिक करेंगे OK पर क्लिक हुआ तो ऐसा इंटरफेस आएगा तो अभी प्लस सैन पर क्लिक करने के बाद यह ऐसा सब आतार Lock, WhatsApp, Chat, Change, Password, Forgot Password, Deactive Password, Active Fingerprint अगर आपके पास Fingerprint का मोबैल हो तो हम Fingerprint भी अपलाई कर सकते है कोई अगर आपको information चाहिए अलग से तो help का इदर है language आप बदल सकते हो तो हम क्लिक करेंगे lock WhatsApp चैट पर पहला option है उस पर तो OK करने के बाद हमारा इदर access allow करने को बोलते है तो हम इसे allow करेंगे देखो chat locker के उपर गया और इसे enable कर दिया enable करने के बाद हम वापस से जाएंगे और lock WhatsApp चैट पर OK रबाएंगे तो WhatsApp खुल जाएगा हमारा तो guys इदर देखो WhatsApp खुल गया तो आपको किसका किसके साथ chatting आपको हाइड करनी है उस पर क्लिक करने का अभी मैं इस पर किया क्लिक तो तो conservation protected success मतलब इसके साथ अब यह देखो अभी हम WhatsApp खुलेंगे तो WhatsApp खुलने के बाद अगर उस उस तो क्लिक करेंगे ना तो इदर पासवर्ड पुचेगा तो पासवर्ड है 12345 ओके फिर ओके दबाने के बाद हमारे चैट साइंगे आपको निकालना है तो वापस से उदर जाने का चैट लोकर में चैट लोकर में गए तो पहले पासवर्ड डालने का ओके दबाने का फिर यह मुम्मद घरे इसको हटा ना का है तो अगर हमने डियक्टिव पासवर्ड के उपर यह कर दिया तो पासवर्ड डियक्टिव हो गए और हमारे जो चैट है वो वापस से अनलोक हो जाएंगे मतलब यह देखो यह देखो अभी पासवर्ड नहीं पुछ रहा तो ठीके यही था आज का वीडियो तो आपका अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब मेरे चैनल को जरूर कर देना दोस्तों मैं अच्छे अची वीडियो बनाते आ लेकिन आपका सपोर्ट बहुत जरूर आपकी सपोर्ट की बहुत जरूरत है मेरे को इसलिए सपोर्ट दबा के करिए और ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए थैंक्यू गाइस कर दो